जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 5 जुलाई को गुरु पूर्णिमा के दिन साल 2020 का चौथा चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। आपको बता दें कि 5 जून से लेकर 5 जुलाई के बीच तीन ग्रहण का लगना शुभ नहीं माना जा रहा है। 5 जून को साल का दूसरा ग्रहण जो चंद्र ग्रहण के रूप में देखा गया था। इसके बाद 21 जून को सूर्य ग्रहण लगा, जो कि सदी का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण था। अब ठीक बाद 15 दिन के भीतर ही तीसरा ग्रहण लगने जा रहा है, जो साल का चौथा ग्रहण है। आपको बता दें कि 5 जुलाई को लगने वाला चंद्र ग्रहण ज़्यादा शक्तिशाली तो नहीं है, लेकिन जिस तरह से बीते 30 दिनों के अंदर तीन ग्रहणों का योग बना है, उससे इसके परिणाम भी शुभ नहीं माने जा रहे हैं, क्योंकि जब एक माह में दो से अधिक ग्रहण लगते हैं तो इनका नकारात्मक प्रभाव सभी पर दिखाई देता है। आपको बता दें कि 5 जुलाई का चंद्र ग्रहण आषाढ़ महीने की पूर्णिमा को दिन रविवार को लगने जा रहा है। इस दिन गुरु पूर्णिमा का पर्व भी है और जब यह चंद्र ग्रहण घटित होगा तब जो ग्रहों की स्थिति बनी हुई है वो भी ठीक नहीं है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का असर हर राशि के जीवन को प्रभावित करेगा। यह चंद्र ग्रहण अपने साथ कई अजब संयोग लेकर आ रहा है। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है जो रात से लेकर अगले दिन सुबह तक रहेगा। साथ ही इंद्र योग भी बन रहा है। इसके अलावा मंगल का राशि परिवर्तन और सूर्य का राशि परिवर्तन भी होगा। लेकिन इस चंद्र ग्रहण के दौरान पांच ग्रह वक्री अवस्था में होंगे, जो एक अशुभ संकेत है। इससे पहले 21 जून के सूर्य ग्रहण में छह ग्रह वक्री थे, लेकिन शुक्र अब मार्गी हो चुके हैं, किंतु शनि, बुध, गुरु, राहु और केतु अभी भी वक्री अवस्था में रहेंगे। तो ये जो ग्रहों की अजीब स्थिति बन रही है, यह हर राशि, हर व्यक्ति बल्कि संपूर्ण विश्व को भी प्रभावित करेगा। ग्रहों के वक्री होने से प्राकृतिक आपदाओं का सामना भी करना पड़ सकता है। आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण दक्षिणी पश्चिमी Europe, Spain, Portugal, Italy, France, England, Ireland, Belgium, Germany, Holland, Africa, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अटलांटिका महासागर में दिखाई देगा। लेकिन यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। चलिए अब बात करते हैं कि ये चंद्र ग्रहण किस समय दिखाई देगा। तो आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 5 जुलाई की सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट पर शुरू हो जाएगा और इस चंद्र ग्रहण का परम ग्रास सुबह नौ बजकर उनसठ मिनट पर होगा।
इसके बाद इस चंद्र ग्रहण का मोक्ष काल सुबह ग्यारह बजकर बाईस मिनट पर हो जाएगा। कुल मिलाकर इस चंद्र ग्रहण की अवधि लगभग दो घंटा तैंतालीस मिनट की रहेगी। यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सूतक नहीं लगेगा, यानी किसी तरह के शुभ कार्य वर्जित नहीं होंगे। पूजा पाठ से जुड़े कार्य किए जा सकेंगे, लेकिन फिर भी चंद्र ग्रहण के समय संयम बरतने और नियमों का पालन जरूरी होगा। आपको बता दें कि 5 जुलाई का चंद्र ग्रहण धनु राशि में लगने जा रहा है, जिस कारण धनु राशि के जातकों की परेशानियां बढ़ सकती हैं। इसलिए उन्हें इस चंद्र ग्रहण के बुरे प्रभाव से बचने के लिए उपाय जरूर करने चाहिए, ताकि ग्रहण की अशुभता को कम करने में मदद मिल सके। चलिए अब बात करते हैं कि वह कौन सी चार लकी राशियां हैं जिनके लिए यह चंद्र ग्रहण शुभ संयोग लेकर आया है। उनके लिए आने वाला समय बेहद अच्छा रहने वाला है। आपको बड़ा धन लाभ भी होगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के लोगों की किस्मत में धन का महायोग बन रहा है। आप समाज में अपनी पहचान बनाने में कामयाब रहेंगे। आपका खोया हुआ प्यार भी मिल सकता है। साथ ही नौकरी में प्रमोशन के भी चांसेस बन रहे हैं। और जो लोग व्यापारी हैं उनके लिए भी व्यापार में लाभ के संकेत नजर आ रहे हैं। आपको हर कार्य में सफलता मिलेगी। अगर आपका कोई भी कार्य लंबे समय से रुका हुआ था तो वह भी पूरा होता नजर आ रहा है। आपको कोई शुभ समाचार भी प्राप्त होगा। कुल मिलाकर आपका आने वाला समय बेहद शुभ रहेगा। आप अपने जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। आप चंद्र ग्रहण के समय ओम चंद्राय नमः मंत्र का जाप करें। चलिए अब बात करते हैं दूसरी राशि की। तो दूसरी लकी राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों की इस समय बंद किस्मत के दरवाजे खुलेंगे, भाग्योदय होगा। आपको जीवन के हर कार्य में लाभ ही लाभ मिलेगा। इस राशि के जातक मालामाल हो सकते हैं। साथ ही आपकी इनकम में भी वृद्धि हो सकती है। इस राशि के जातक आर्थिक रूप से मजबूत होंगे। साथ ही जिन लोगों के संतान नहीं हैं उन्हें संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। आने वाला समय आपके लिए बहुत खास रहने वाला है। अगर कोई कोर्ट कचहरी का मामला काफ़ी समय से उलझा है तो वह भी सॉल्व हो जाएगा। साथ ही आपके प्रेम संबंधों में भी मधुरता आएगी। आप चंद्र ग्रहण के बाद सफ़ेद चीज़ों का दान जरूर करें। चलिए अब बात करते हैं तीसरी राशि की। तो तीसरी राशि है मिथुन राशि। आने वाला समय मिथुन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। इन राशि वालों की तो जिंदगी ही संवर जाएगी। आपको सच्चा प्यार मिलेगा। किसी यात्रा के दौरान लव पार्टनर से मुलाकात हो सकती है।
आपकी लव लाइफ में आने वाली सभी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी। साथ ही जिन लोगों की शादी नहीं हुई है और काफ़ी समय से उनकी बात नहीं बन पा रही है तो इस साल आपके विवाह का योग भी बन रहा है। साथ ही आने वाले समय में आपके सपने साकार यानी सच होते नजर आ रहे हैं। आपके लिए राधा कृष्ण की आराधना करना उत्तम रहेगा। इसके अलावा चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद आप हरी चीजों का दान करें। अब बात करते हैं चौथी राशि की। तो चौथी राशि है सिंह राशि। आपको बता दें कि सिंह राशि वालों के लिए यह चंद्र ग्रहण शुभ संकेत लेकर आया है। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, साथ ही आपके जीवन में धन आगमन के स्रोत भी बढ़ेंगे और अगर कोई कर्ज है तो वह भी आप जल्द ही चुका देंगे। आपको बिजनेस में भी लाभ मिलेगा और नौकरी पेशा वाले लोगों को तरक्की के मौके मिलेंगे और कोई जमीन जायदाद का मामला चल रहा है तो उसका भी परिणाम आपके हित में आएगा। आपके जीवन की सभी समस्याओं का अंत होगा और सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी और इस राशि के जातक जमीन या मकान खरीदने में भी सफल हो सकते हैं। आप चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद गुड़ का दान करें। चलिए अब बात करते हैं पांचवी राशि की। तो पांचवी राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। आपको धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। साथ ही जीवन में तरक्की मिलेगी और अगर आप कोई निवेश करने की सोच रहे हैं तो आने वाला समय आपके लिए अच्छा रहेगा। आपको लंबी यात्रा से लाभ होगा। संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। व्यापार कारोबार में तरक्की मिलेगी। आप कोई नई डील भी साइन कर सकते हैं। इस समय आपको जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा और जो लोग बहुत समय से नौकरी की तलाश में हैं तो उनका इंतजार अब खत्म हुआ। आपको आने वाले समय में किसी अच्छी पोस्ट का ऑफर मिल सकता है। कुल मिलाकर आपका आने वाला समय आपके लिए ढेर सारी खुशियां लेकर आएगा। आपको गणेश जी की उपासना से लाभ मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं आखिरी राशि की। तो आखिरी राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातक भी मालामाल होने वाले हैं। आपके धन दौलत में वृद्धि होगी। नए बिजनेस की शुरुआत करने वाले लोगों को भी तरक्की मिलेगी। आपके हर सपने पूरे होंगे। साथ ही साथ आपको जीवन में मान सम्मान की भी प्राप्ति होगी। इसके अलावा अचानक धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। रोजी रोजगार के नए अवसर भी प्राप्त होंगे। आपकी मेहनत रंग लाएगी। अगर आपके परिवार में कोई परेशानी चल रही है तो वह दूर हो जाएगी। आपको सच्चा प्यार मिल सकता है। आपके प्रेम जीवन में सुख और शांति आएगी। इस राशि के जातकों को चारों ओर से खुशियां ही खुशियां मिलेंगी। इस राशि के जातक धैर्य और एकाग्रता के साथ अपने परिवार के कर्तव्यों का निर्वहन करेंगे। साथ ही माता-पिता के आशीर्वाद से आपकी हर समस्या का समाधान होगा।
आय के नए स्रोत भी बढ़ेंगे और जो व्यक्ति काफी लंबे समय से बीमार चल रहे हैं तो उनके स्वास्थ्य में भी सुधार आएगा। इसके अलावा प्राणायाम करने से आपको मन में शांति और एकाग्रता भी बनी रहेगी। कुंभ राशि वालों को अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए Chandra Grahan समाप्त होने के बाद छाया पात्र का दान जरूर करना चाहिए। इसके लिए आपको एक कांसे की कटोरी में घी भरकर उसमें चांदी का सिक्का डालकर अपना मुंह देखकर छाया दान करना है। साथ ही Chandra Grahan समाप्त होने के बाद सभी राशि के जातकों को सफ़ेद चीज़ों का दान करना चाहिए। आप चावल, आटा, शक्कर, घी आदि का दान करें, इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।